Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको आशा भगवती व्रत का पूरी विधि बताऊंगी और उसके बाद कहानी भी सुनाऊंगी। तो सबसे पहले अगर आप आशा भगवती व्रत करते हैं तो आश्विन कृष्ण अष्टमी से ये व्रत प्रारंभ होता है, जो अमावस्या तक आठ दिन तक चलता है। व्रत के प्रारंभ के दिन गोबर मिट्टी से रसोई के चारों कोनों को चार जगह लीपे जाते हैं, अर्थात चार चार जगह लीपे जाते हैं। उन आठों कोनों पर आठ दूब, आठ आठ रुपए डिब्बी, आठ बार रोली के छींटे, आठ बार मेहंदी के छींटे, आठ बार काजल के छींटे लगाए जाते हैं। एक एक सुहाली और एक एक फल चढ़ाया जाता है। आठों कोनों पर दीपक जलाया जाता है। इस प्रकार आठ दिन तक पूजा करते हैं और आशा भगवती की कहानी सुनते हैं। आठवें दिन एक एक सुहाग पिटारी आठों कोने पर चढ़ाते हैं और आठ सुहालों का बायना निकालकर सासू जी को पैर छूकर देते हैं। यह व्रत आठ वर्ष तक किया जाता है और नवें वर्ष में इसका उद्यापन किया जाता है। तो अब मैं आपको इसकी कहानी सुनाती हूँ। कहानी इस प्रकार है। एक राजा था, उसके दो पुत्रियाँ थीं। उनका नाम गोरा और पार्वती था। एक दिन राजा ने अपनी दोनों पुत्रियों से पूछा कि तुम किसके भाग्य का खाती हो? पार्वती ने कहा कि पिताजी, मैं तो आपके भाग्य का खाती हूँ। तो गोरा ने कहा कि मैं तो खुद के भाग्य का खाती हूँ। यह सुनकर राजा ने गोरा का विवाह राज परिवार के युवक के साथ और पार्वती का विवाह शिवजी के साथ कर दिया। शिवजी पार्वती जी को लेकर कैलाश पर्वत पर चल दिए। रास्ते में पार्वती जी जहाँ भी पैर पड़ता वहीं धूप जल जाती। इसको देखकर शिवजी ने ज्योतिषियों से पूछा कि जहाँ भी पार्वती जी पैर रखती है वहाँ धूप क्यों जल जाती है। पंडितों ने बताया कि यह अपने पियर जाकर आशा भगवती का व्रत और उद्यापन करे तो इसका दोष शांत हो जाएगा। पंडितों के बताए अनुसार शिवजी और पार्वती जी अच्छे अच्छे मूल्यवान वस्त्र धारण करके गहने पहनकर पार्वती जी के पीहर चल दिए। रास्ते में उन्होंने देखा कि एक रानी के बच्चा होने वाला है। उसके कष्ट को देखकर पार्वती जी ने शिवजी से कहा कि आप मेरी कोख बांध दो। शिवजी ने कहा कि आप अपनी कोख मत बंधवाओ, अन्यथा आप बाद में पछताओगे। यह कहकर आगे चले तो देखा एक घोड़ी के बच्चा होने वाला है। उसका कष्ट देखकर पार्वती जी ने फिर से कहा, आप तो मेरी कोख बांध ही दो। हट पकड़ ली। अंत में शिवजी ने पार्वती जी की कोख बांध दी। वे आगे गए। पार्वती जी की बहन गोरा अपने ससुराल में बहुत दुखी थी। उधर पार्वती जी के अपने मायके पहुंचने पर मायके वालों ने पार्वती जी को पहचानने से इनकार कर दिया। तो पार्वती ने अपना नाम व पूर्व जन्म की बातें पूर्व बातें राजा को कही तो राजा ने पार्वती जी से पुनः पूछा कि तुम किसके भाग्य की खाती हो? तो पार्वती जी ने उत्तर दिया कि मैं तो अपने भाग्य का खाती हूँ। ऐसा कहकर पार्वती अपने भाभियों के साथ चली गई। उसकी भाभियाँ आशा भगवती का उद्यापन कर रही थी। तब पार्वती बोली कि मेरे उद्यापन की कोई तैयारी नहीं है, नहीं तो मैं भी उद्यापन कर देती। तब भाभियों ने कहा, तुम्हें क्या कमी है, तुम शिवजी से कहो, वो सब तैयारी कर देंगे। तो पार्वती जी ने शिवजी से उद्यापन सामग्री लाने के लिए कहा। तब शिवजी ने अंगूठी देते हुए कहा कि इससे जो भी मांगोगी वह तुम्हें मिल जाएगा। पार्वती जी ने उस मुद्रिका से उद्यापन की सामग्री मांगी। मुद्रिका ने तुरंत सारी सामग्री लाकर दे दी। सबने मिलकर व्रत किया, धूमधाम से उद्यापन किया। ससुर जी ने शंकर जी को भोजन करने बुलाया। भोजन में अनेक मिठाइयाँ खाने को दी। यह देखकर सब कहने लगे कि पार्वती को भिखारी के साथ ब्याह दिया था, परंतु वह तो अपने ही भाग्य से राज्य कर रही है। शंकर जी ने सब रसोई की वस्तुएं खाकर समाप्त कर दी। रसोई में थोड़ी सी सब्जी बची थी। पार्वती जी ने उसी सब्जी को खाकर पानी पिया और पति के साथ घर की ओर चल दी। इसके बाद आगे चलने पर जो दूब सूख गई थी वह हरी हो गई। शंकर जी ने सोचा कि पार्वती जी का दोष मिट गया है। आगे बढ़ने पर पार्वती जी ने देखा कि रानी कुआं पूजने जा रही थी, जिसे देखकर पार्वती जी बोली, महाराज मेरी कोख खोल दो। शिव जी बोले, अब कैसे खोलूं? इस पर पार्वती जी ने हट पकड़ ली कि आपको मेरी कोख खोलनी ही पड़ेगी, नहीं तो मैं इसी जगह अपने प्राण त्याग दूंगी। पार्वती जी का हट देखकर शिव जी ने पार्वती जी के मेल से गणेश जी बनाया। पार्वती जी ने बहुत से नेकचार किए और कुआं पूजा। पार्वती जी बोली कि मैं तो सुहाग बांटूंगी, तो सब जगह शोर मच गया कि पार्वती जी सुहाग बांट रही है, जिसको लेना है ले लो। सब दौड़ दौड़ कर सुहाग ले रहे थे। इस प्रकार किसी को भी पार्वती जी ने निराश नहीं लौटाया। इस व्रत उद्यापन को कंवारी लड़कियां भी करती हैं, इनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो अगर आप कंवारे हैं, आपकी लड़कियां घर में कंवारी हैं, तो आपको उनको ये व्रत करवाएं ताकि उनको अच्छा घर वर मिले।